Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, आज के दो advanced english structures की मदद से हम कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलना सीखेंगे, जैसे कि वक्त आने पर तुम सीख जाओगे, वक्त आने पर कोई साथ नहीं देता, अभी भी वक्त है सुधर जाओ, अभी भी वक्त है अपने दिल की बात कह दो। बहुत ही यूजफुल Structures हैं ये दोनों ही। चलिए देखते हैं पहले वाला structure जो कि है वक्त आने पर का। इसको english में बोलने के लिए when the time comes का यूज होता है। When the time comes का मतलब है वक्त आने पर या फिर समय आने पर। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है हमारा मेन सेंटेंस जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और इसके बाद आता है when the time comes. आप अगर चाहो तो when the time comes से स्टार्ट करके भी अपने सेंटेंस को बना सकते हो। बस इतना ध्यान रखिएगा कि when the time comes को लिखने के बाद सबसे पहले कॉमा आएगा और इसके बाद ही हमारा मेन सेंटेंस आएगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मीनिंग पूरी तरह से समझ में आ जाए। वक्त आने पर तुम सीख जाओगे। You will learn when the time comes, या फिर when the time comes you will learn. वक्त आने पर वो सुधर जाएगा। He will mend his ways when the time comes, या फिर when the time comes he will mend his ways. वक्त आने पर कोई साथ नहीं देता। Nobody supports when the time comes, या फिर when the time comes nobody supports. वक्त आने पर सबको पता चल जाएगा। Everyone will come to know when the time comes, या फिर when the time comes everyone will come to know. वक्त आने पर मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा। I will definitely help you when the time comes, या फिर when the time comes I will definitely help you. So guys, ये था आज का पहले वाला structure जो कि I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए आज का सेकंड वाला structure जो कि है अभी भी वक्त है का। इसको english में बोलने के लिए there is still time का यूज होता है। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है there is still time और इसके बाद आता है हमारा मेन सेंटेंस जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। लिखते वक्त इस बात का ध्यान रखेंगे कि there is still time को लिखने के बाद सबसे पहले कॉमा आएगा और इसके बाद ही हमारा मेन या रिमेनिंग सेंटेंस आएगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग पूरी तरह से क्लियर हो जाए।
अभी भी वक्त है, सुधर जाओ। There is still time, mend your ways. There is still time, mend your ways. यहाँ पर देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने अपने सेंटेंस की स्टार्टिंग की है there is still time से, जिसका मतलब है अभी भी वक्त है। और इसके बाद जो हमारा मेन सेंटेंस है सुधर जाओ, इसकी english translation आ गई है मेंड your ways और हमारा सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, अभी भी वक्त है, एग्जाम का फॉर्म भर दो। There is still time, fill the form of exam. There is still time, fill the form of exam. अभी भी वक्त है, अपने दिल की बात कह दो। There is still time, speak your mind. There is still time, speak your mind. Speak your mind का मतलब है अपने दिल की बात या मन की बात कहना। अभी भी वक्त है, तुम कुछ कर सकते हो। There is still time, you can do something. There is still time, you can do something. अभी भी वक्त है, मैं उससे बात करूंगी। There is still time, I will talk to him. There is still time, I will talk to him. So guys, ये थे आज के दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures जो कि होपफुली आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो अब आपकी स्क्रीन पर जो ये दो सेंटेंसेस हैं इनको ट्रांसलेट कीजिए और कमेंट करके मुझे इनका आंसर ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।